हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं उसका नाम तो आपको अब पता चल गया है। क्या नाम है उस चैप्टर का, आप भी बता सकते हैं। इसका नाम है Rangas Marriage. और रंगा का जो फैसला है वो क्या है, शादी ना करने का। उसने कारण भी बता दिया और लेखक ने तय कर लिया है कि वो तो इसकी शादी करा के रहेगा। पर लेखक कैसे कराने वाला है इसकी शादी, यही तो हम जानने वाले हैं। चलो करते हैं इस भाग की शुरुआत। Rama Rao's niece, a pretty girl of 11, had come to stay with him. तो रामा राव की कौन, नीस। नीस कौन होते हैं, या तो भांजी या भतीजी। तो जो रामा राव की जो भांजी या भतीजी, एक बहुत ही प्यारी सी लड़की 11 साल की, उनके साथ में रहने आई थी। She was from a big town, so she knew how to play veena and the harmonium. वो एक बड़े शहर से आई थी, इसी कारण से उसको आता था प्ले करना। प्ले मतलब खेलना नहीं, प्ले का मतलब है बजाना। क्या बजाना, वीणा और harmonium. She had, she also had a sweet voice, और उसकी आवाज़ भी काफ़ी मीठी थी। Both her parents had died. उसके जो uh, माता पिता थे उनके क्या हो चुका था, डाई हो चुके थे, मतलब देहांत हो चुका था। And her uncle had brought her home. और उसके जो अंकल थे वो क्या किया था उन्होंने, वो उसको अपने साथ घर ले आए थे। Ranga was just the boy for her and she the most suitable bride for him. Ranga बिल्कुल सही लड़का था उसके लिए, और वो भी सूटेबल यानी कि एकदम योग्य दुल्हन थी रंगा के लिए। Since I was a frequent visitor to Rama Rao's place, since यानी कि चूंकि मैं एक फ्रीक्वेंट मतलब अक्सर आने जाना करने वाला एक नियमित विजिटर था, आगंतुक था रामा राव के घर पर। The girl was quite free with me. वो लड़की भी क्या थी, मुझसे काफ़ी ज़्यादा खुली हुई थी, घुली मिली थी। फ्री का मतलब क्या होता है यहाँ पे, घुली मिली होना। I completely forgot to mention her name. मैं तो पूरी तरीके से भूल गया, कंप्लीटली मतलब पूर्णतया फॉरगॉट कर गया, मतलब भूल गया उसका नाम बताना। रत्ना it was, उसका नाम था Ratna. The very next morning I went to their house and told Rama Rao's wife, I send some buttermilk for you, ask Ratna to fetch it. तो क्या बोला लेखक, अगले दिन गया और उनके घर पे जाके रामा राव की पत्नी को बोला कि मैं तुम्हारे लिए कुछ छाछ भेजूंगा, रत्ना को भेज देना उसको लाने के लिए। फेच करना, फेच करने का मतलब क्या होता है, लाना। रत्ना के, इसलिए रत्ना आई घर पर। It was Friday. वो कौन सा दिन था, फ्राइडे का दिन था। So she was wearing a grand sari, और इसी कारण से उसने एक बहुत ही अच्छी सी साड़ी पहनी हुई थी। I told her to sit in my room and requested her to sing a song. मैंने उसको बोला कि कमरे में बैठो और उससे रिक्वेस्ट किया, विनती की कि वो एक गाना गाए।
I sent for Ranga, और उसी समय मैंने क्या किया, रंगा को बुलवा भेजा। सेंट फॉर रंगा, इसका मतलब क्या है, बुलवा भेजा। While she was singing the song Krishnamurthy in front of my eyes, Ranga reached the door. तो जब रत्ना क्या कर रही थी, वो गाना गा रही थी, और कौन सा गीत गा रही थी, Krishnamurthy. In front of my eyes, मेरी आंखों के आगे, तभी Ranga reach the door, Ranga दरवाजे पर आ गया। He stopped at the threshold, वो रुक गया कहाँ पे, थ्रेशोल्ड, दहलीज। इसको भी क्या बोलते हैं, थ्रेशोल्ड का एक और हिंदी मतलब है दहलीज। He did not want the singing to stop, वो नहीं चाहता था कि वो जो सिंगिंग है, वो जो गायन है, वो रुके। But was curious to see the singer, लेकिन वो क्यूरियस था, उत्सुक था उस गायक को देखने के लिए। केयरफुली ही पीप्ड इन, तो केयरफुली यानी कि ध्यानपूर्वक, पीप्ड इन मतलब उसने झांका कमरे में। The light coming into the room was blocked, तो जो रोशनी आ रही थी कमरे में वो क्या हो गई, ब्लॉक हो गई, रुक गई। Ratna looked up and seeing a stranger there abruptly stopped. Ratna ने उस दरवाजे की तरफ देखा और एक स्ट्रेंजर को, एक अजनबी को वहां देखकर एब्रप्टली मतलब अचानक ही अपना गाना रोक दिया। तो शायद से रंगा को कौन आ गई है पसंद, रत्ना। लेकिन क्या वो अब रत्ना से शादी कर पाएगा, जानेंगे कैसे बच्चों, हम जानेंगे अगले वीडियो में। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।